उत्राखन मुक्त विश्व विद्याले के समस्तर शोताओं को मेरा नमस्कार मैं आरुशी असिस्टेंट प्रोफेसर राजनीति विग्यार विभाग से आज हम तुलनात्मक राजनीति के विभिन उपागमों पर चर्चा करेंगे आज की हमारी चर्चा का जो कंटेंट है जो विशय है जिस पर हम बात करेंगे वो है इंट्रोडक्शन ओफ अप्रोचस मतब कि जो उपागम है उसका परीचा है उसका क्या महत्व है इस पर बात करेंगे क्लासिफिकेशन ओफ अप्रोचस जो हमारे उपागम है उनके विभाजन पर हम बात करेंगे ये कितने प्रकार के होते हैं इनका क्या महत्व है जिसमें कि अगर हम अप्रोचस के प्रकार की बात करते हैं तो तुलनात्मक राजनीति में परंपरावादी और आधुनिक दो तरह के उपागम को हम पढ़ेंगे इसके अलावा आज हम जो विशेश तौर पर जो हम फोकस करेंगे वो होगा टाइप्स ओफ ट्रडिशनल अप्रोचस मतलब की जो परंपरावादी उपागम है उनके प्रकारों पर हम बात करेंगे तो अप्रोचस आर टूल्स बाय विच गुच देजिए अप्रोच साइब आप्रोचस तो आलाविच देविच सवथो गतावादा खुल करेंगे तो अप्रोचस जो को शिकतिन जो कुर आखिमे उपरिशनल चुचिया उनके यहा हम फोट विशेश अल्यृ प्रॉट्स भाली पार्वा चला न हम इनक्यो जो हमार की कोशुश करेंगे तो उन्हें हम कुछ इस तरह से समझ सकते हैं कि जो हमारे उपागम होते हैं इन्हें जो है हमारे जो विद्वान रहे हैं राजनीति विज्ञान तुलनात्मक राजनीति के जो विद्वान रहे हैं उन्होंने इसे एक साधन के रूप में प्रियोग किया ह एक understanding के लिए कि राजनीतिक जो समझ को बनाने के लिए उनके द्वारा इन उपागमों का प्रयोग किया गया है इसके अलावा अप्रोच को हम कुछ इस तरह से भी समझा जा सकता है कि ये जो है फैक्ट जितने भी तथ्य होते हैं वो कितने relevant हैं उनकी प्रासांगिकता क्या है कितनी है वो हम जो है उपागम के माध्यम से ही समझ पाते हैं इसके अलावा जो की diversity और जो complexity है हमारे मतलब कि हमारे political system में political जो हमारा behavior है मतलब कि जो हमारी राजनीतिक व्यवस्था राजनीतिक व्यवहार में जिस तरह की complexity है और diversity है उसको यदि हमें बहतर तरीके से समझना है तो उसके लिए हमें जो है approaches का ही सहरा लेना होता है तो अभी अगर हम इसे और जादा साधारन भाशा में समझने की कोशिश करेंगे कि approaches जो है वो क्या है तो उसे हम इस तरह समझ सकते हैं कि उपागम जो है यहाँ एक तरीका है या कुछ इस तरह से कहा जा सकता है कि यहाँ एक पध्धती है अगर हम बात करते हैं approaches of comparative politics तो इसका मतलब यह है कि जो हम तुलनात्मक राजनीती को पढ़ने का जो तरीका है वो किस प्रकार है, वो क्या है, किस तरह से तुलनात्मक राजनीती को पढ़ा जाता है या किस पद्धती के माध्यम से हम तुलनात्मक राजनीती को पढ़ते हैं तो ये अपरोच को हम इस तरह से सामान्य भाशा में समझ सकते हैं अब हम बात करते हैं traditional approaches की जिसको की पारंपरावादी approach उपागम कहा जाता है The traditional approach to political science was broadly predominant till the occurrence of the second world war. These approaches were mainly associated with the traditional outlook of politics which underline the study of the state and government. The political philosophers supporting these approaches and raised questions such as what should be an ideal state तो इसमें जो है जो हम बात करते हैं परंपरावादी उपागम की इसका अगर हम बिलकुल ये कहें कि traditional approach और modern approach जो हम अभी हमने शुरू में बताया था कि परंपरावादी और आधुनिक जो हमारे उपागम है इन दोनों के मध्य कोई ऐसा segregate हम इनको नहीं कर सकते हैं लेकिन जब हम परंपरावादी उपागम की बात करते हैं तो इनको लगभग ऐसा देखा जाता है कि दुथिय विश्वय युद्ध तक जो है इनको इनका जो है अस्तित्व रहा है इनका जो है डॉमिनेशन रहा है इसके बाद जो है धीरे धीरे जो है आधुनिक अप्रोच में आधुनिक जो हमारा उपागम था उसने जो है इसकी जगा ली है इसके अलावा हम देखते हैं कि जो हमारा परमपरावादी उपागम रहा है यहाँ पर जितने भी हमारे इंस्टिउशन रहे हैं जो कि हमारे समविधान में जिन भी इंस्टिउशन की जिन भी संस्थाओं की बात की गई है जैसे कि हमारे state की, government की और जैसे हमारे बाकी की जो institutions हैं जैसे कि legislature हो गया और judiciary हो गई तो इनका जो है study पर ही focus किया जाता था इसके अलावा जो भी इसके supporters रहे हैं, political philosophers जो भी परंपरावादी उपागम की supporter रहे हैं उन लोगों का जो approach है और जो भी अपना शुरू करते हैं जैसे जब भी हम कोई अपनी research या अपना study हम शुरू करते हैं तो हमारी समक्ष कुछ सवाल होते हैं तो उसी तरह जो हमारे philosophers रहे हैं जिन्होंने परंपरावादी उपागम का support किया है उनके समक्ष जो हमेशा मतला पहला जो सवाल रहा है वो कुछ इस तरह रहा है कि what should be an ideal state मतलब कि एक आइडल जो एक आदर्श राज है वो किस प्रकार होना चाहिए तो जब भी हम यह होना चाहिए वाले इस तरह की शब्दों का इस तरह से हम अपने प्रश्णों की शुरूआत करते हैं तो वो एक हमें आदर्श की तरफ एक आइडलिजम की तरफ हमें ले कर जा तो नात्मक राजनीती जो है वो किस प्रकार से पढ़ा जाता था और साथ ही ऐसे कौन से तत्व रहे हैं जिन पर इसका प्रभाव रहा है अगर हम साथ ही अगर हम परमपरावादी उपागम की विशेशताओं पर बात करें जिससे कि हमारा कॉंसेप्ट और जादा अच्छे स कि ट्रडिशनल अप्रोच जो है परमपरावादी उपागम इनकी विशेशताओं कुछ इस प्रकार है कि इनका जो अध्यन का जो द्रिस्टिकोन रहा है वो आपचारिक, कानूनी और संस्थात्मक था जैसा कि मैं पहले अभी अभी बता चुकी हूं कि इनका जो अप्रोच जो स्टड़ी का जो सैंटर था जो फोकस था वो जो है मेनली मैंदे हमारी ए्ग्ज कुटिव वो गया, जुडिशरी हो गया, हमारी लेजिसलेचार हो गया, स्टेट गॉर्मोंटिंट इन ही पर इनका फोकस रहता था हैank इसके अलावा अगर हम इसकी दूसरे औह शेश्ता पर ध्यान देंगे तो इसका जो एरिया है वो नेरो था किस तरह से नेरो मितलब की संकीन इसका छेत रहा है वो इस प्रकार रहा है कि जितने भी हमारे philosophers जो traditional approach के supporter रहे हैं उन लोगों का जो है वो लोग जो है western जो political system है मतलब कि जो हमारा पर्ष्चिमी राजनी तिक व्यवस्ता है उसका अध्यान करने पर ये लोग जादा विश्वास करते थे मतलब जो centric मतलब western political system centric इनकी study रही है तो इसमें जैसे कि इसके अलावा ये तो एरिया क्योंकि अब हम हमारा जो धिरे जैसे कि third world वाले जो countries है वो भी है लेकिन इनका जो एरिया रहा है वो सिर्फ western country का रहा है उसमें भी इनका एरिया और जादा narrow इसलिए हो जाता है क्योंकि इनका जो focus रहा है वो democratic system मतलब लोकतांत्रिक व्यवस्था पर जिन भी देशों में लोकतांत्रिक व्यवस्था रही है लोकतांत्रिक साशन व्यवस्था रही है उन्हीं देशों के अध्यन को इनके द्वारा प्रार्थमिक्ता दी गए थी हला कि कुछ इसका अपवाद है जैसे कि रश्या में जहां पर सामयवादी व्यवस्था रही जर्मनी है जहां पर नाजी व्यवस्था रही इनका भी अध्यन इनके द्वारा किया जाता था पर सामानी तोर पर जो मतलब कि डॉमिनेशन जो था उस पर्टिकुलर वो जो दौर था उस समय पाश्या तोर राजनीतिक व्यवस्थाओं के अध्यन पर ही जोर दिया जाता था इसके अलावा इसको एक और विशेश्ता है इस पर वर्ननात्मक पध्धति का प्रयोक किया जा ठाड़ा था इस जो हैं वहाँ पर सर्फ इस प्रकार जो समानत हैं वहां की विश्षिष्टा ये हैं इस परकार की समानता है इंडिया के जो संसदात्मिक साशन व्यवस्ता है उसकी समानता ये ये हैं तो इस प्रकार मतलब सिर्फ उनको उनका समानता और समानतां का सिर्फ वर्णन कर दिया जाता है उसके अलावा इस बात पर जोर नहीं दिया जाएगा कि अगर समान समान व्यवस्ता होने की इस उबागम से जो सम्बंदित विद्वान रहे हैं वो बार कर रहे हैं लास्की, फ्रेडरिक, फाइनर ये लोग जो हैं इसको इस अप्रोच के समर्थक रहे हैं ये हमारे टाइपस ओफ ट्रडिशनल अप्रोच जिसमें हम देख सकते हैं फिलोसिकल अप्रोच है और हमारा ल कहा ज घटा है वो दर्शनिक उपागम कहा जाता है being one of the oldest approach its first feature is that it made thinker to fly in the heights of imagination to find out the truth and knowledge it is an normative in character and believes in building norms or um certain standards it followed the तो यह है दार्शनिक उपागम जिसमें यह है कि हम अपनी इमेश में जो है जादा तर जो है कल्पनाओं के माध्यूं से ही एक हम नॉलेज में जो हमारा ज्ञान है और सत्य की खोज की जाती है जैसे कि इसका हम एक्जाम्पल के तौर पर यह देख सकते हैं कि प्लेटो का जो प्लेटो ने जो अपने आदर्श राज्यकी कल्पना की है वो कुछ इसी श्रेनी में आता है और यह जो हमारे थॉमस मूर रहे हैं इन्होंने जो यूटोपियन राज्यकी जो कल्पना की थी वो भी इसी में शामिल उसे भी इसी में शामिल किया जा सकता है इसके प्राकृतिक अधिकारों का सध्धान्त हो तो उन्होंने इन लोगों ने अपने इन सिध्धान्तों में लगभग दार्शनिक पधती है इसी को अपनाया है और इसके बाद हम बात करेंगे इंस्टिटूशनल अप्रोच की Institutional Approach है, in this approach the formal institutions of government like legislature, executive and judiciary provide the subject matter of comparison in terms of their powers, functions, role and mutual relations It involves a relatively detailed description of analysis followed by an attempt to clarify which details are similar or different तो institutional जो अप्रोच है जिसे हिंदी में हम संस्थात्मक उपागुम भी कहते हैं इसमें जो है विशेश तौर पर सरकार की जो संस्थाएं हैं जैसे कि हमारी विधाय का हो गई, कारेपाले का हो गई, न्यायपाले का हो गई इन ही के अध्यन पर, इन ही के comparison पर focus किया जाता रहा है जैसे कि हमने विभिन जो कारेपालिकाएं हैं, विभिन देशों में जो कारेपालिकाएं हैं, जैसे हमने अमेरिका की जो कारेपालिका हैं, बृतें की कारेपालिका हैं, इंडिया अभारत की कारेपालिका हैं, इनका जो और इसजों पर जोर दिया जाथा रहा है, इसंग इसलिग आहीं हों हु hmm अधार की है। नियाए पालिका किया ज्यार करता है। ब्रिटेन की नियाए पालिका किस प्रकार काम करती है, इनकी जो functions है, वो किस प्रकार है, इनकी भूमिकाएं जो है, वो किस प्रकार है, तो इनका जो focus रहा है, वो इसी प्रकार के जो institutions है, हमारी government, जो सरकारी, जो हमारी संस्थाए है, उनहीं के जो है, तुलना पर इनका focus रह है next हम बात करेंगे legal approach की this approach treats the state primarily as an organization for the creation and enforcement of law here the study of politics is integrally bound up with the legal process of the country and the existence of a harmonious state of liberty and equality is unmarked by the glorious name of the rule of law. तो ये है हमारा कानूनी उपागम. कानूनी उपागम के बाद हम बात करेंगे हमारे एतिहासिक उपागम की जिसे की historical approach कहा जाता है. This approach emerged in the last quarter of 19th century. Some political scholars believe that through the study of historical background they could have a better and close insight into the working of institutions and political phenomena. Thus, in order to understand political theory we must bear in mind the time, the place and circumstances in which it evolved. तो जो historical approach है उसमें वो इस मानेता पर आधारित है कि जो राजनीतिक संस्थाएं हैं उनका निर्मान नहीं किया जाता है बिलकि वे जो हैं वो विकास का परिणाम होती हैं. इसमें जो कहा गया है वो कुछ इस प्रकार से हैं कि जो हमारा जो भी पॉलिटिकल थियोरी हैं राजनीतिक सिध्धान्त हैं वो जब भी मितलब वो अस्तित्व में आते हैं तो उनका जो संभंध होता है वो उस समय, जिस समय में वो उस समय की परिस्थतियों से उस समय का कौन से स्थान है उस समय की जो परिस्थतियां है इन सब के आधार पर इन सब का हमारे जो सिध्धान्त पर बहुत ज़्यादा प्रभाव होता है. मौन्टेस क्यों है, हीगल, मार्क्स इन सभी ने अपने अध्यन में इस अप्रोच का एतिहासिक उपागम का प्रियोग किया है थैंक यू